कोरोना संकट के चलते लॉकडाउन भले ही खुल गया और शहर को इवन ऑड के जरिए खोला जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद मरीजों की तादाद में बढ़ोतरी हो रही है, जिससे लेकर प्रशासन चिंतित है। वहीं बकरा ईद के साथ साथ दूसरे त्योहार भी शुरू होने वाले हैं। ऐसे में जनता से सामंजस्य बैठाए रखना जरूरी है। इसी विषय को लेकर खजराना थाने पर मुख्य लोगों की मीटिंग आयोजित की गई, जिसमें एडीएम, एसडीएम, सीएसपी, थाना प्रभारी के साथ साथ खजराना के सैयद वाहिद अली, इकबाल खान, उस्मान पटेल, सलीम अंकल, हबीब मौलाना, आरिफ मौलाना और अन्य लोग मौजूद रहे। मीटिंग के दौरान अधिकारियों ने क्षेत्र की समस्याओं को लेकर जानकारी ली। सीएसपी एसकेएस तोमर ने कहा कि लॉकडाउन भले ही खुल गया हो, लेकिन खौफ खत्म नहीं हुआ है, इसलिए सावधानी जरूरी है। यही वजह है कि प्रशासन इवन ऑड के जरिए बाजार खुलवा रहा है, जिससे भीड़ में कमी रहे। उस्मान पटेल ने कहा कि कोरोना के मरीज लगातार निकल रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ शहर में डेंगू के मरीजों की भी खबरें आ रही है, जिस पर भी प्रशासन को तैयारियां करनी चाहिए। उस्मान पटेल की बात को गंभीरता से लेते हुए एडीएम ने नगर निगम अधिकारियों को फोन कर फौरन इलाके में दवाइयां छिड़कवाने के निर्देश दिए। बकरा ईद के त्योहार पर लगने वाले बकरा मंडी को लेकर सैयद वाहिद अली, इकबाल खान, उस्मान पटेल ने अपने अपने सुझाव दिए। उन्होंने कहा कि बकरा ईद पर बकरों की खरीद फरोख्त की जाती है, जिसके लिए इलाके में बकरा मंडी लगना जरूरी है। एडीएम ने कहा कि क्या बकरों की ऑनलाइन खरीदी भी की जा सकती है। इस पर सैयद वाहिद अली ने अधिकारियों को बताया कि कुर्बानी उसी बकरे की होती है जो दाती हो, जिसमें कोई ऐब न हो, जिसके लिए बकरे को देखना जरूरी है। ऑनलाइन बकरा खरीदी से खरीदार के साथ धोखा भी हो सकता है। कई अहम मशवरे प्रशासन से किए जो ईद के मौके पर जनता के लिए राहत बख्श साबित होंगे। वहीं इकबाल खान ने कहा कि दरगाह मैदान सहित जहां भी बकरा मंडी लगेगी, वहां के बेहतर इंतजाम का भरोसा प्रशासन को दिलाते हुए इलाके में जल्द बकरा मंडी लगवाने की मांग की, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग से बकरों की खरीद फरोख्त की जाए, जिसके लिए मैं पूरी जिम्मेदारी लेने को तैयार हूं। इंदौर से दाऊद कुरैशी की रिपोर्ट।